Hello friends, welcome back to channel. मैं Sandeep Kumar Soni आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज बात करूंगा एक्टिविटी के बारे में। फार्मा कंपनी अगर आप मतलब एक, एक स्टार्टअप हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि मैं यहाँ बताऊंगा एक्टिविटीज़ को बेसिकली प्लान कैसे किया जाता है। एक्टिविटीज़ का मतलब होता है कि ऐसा प्रोसेस जिसके थ्रू हम मार्केट से बिजनेस जनरेट करेंगे। एक्टिविटीज़ ऐसी जो हम अपने कस्टमर्स के ऊपर करते हैं जिससे हमें बिजनेस जनरेट होता है। अगर हम फार्मा मार्केटिंग की बात करें तो हमारा कस्टमर कौन होगा? हम एज ए कंपनी हम ये सोचते हैं कि हमारा जो कस्टमर है वो एक डॉक्टर है, बट ऐसा नहीं है। हमारा जो कस्टमर होता है वो एक डॉक्टर भी होता है, एक केमिस्ट या Medical Store वाला भी होता है, एज वेल एज जो हमारा मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव है वो भी हमारा एक कस्टमर है। क्योंकि अगर सपोज that आपने बहुत सारी एक्टिविटी प्लान किया या बहुत सारा कुछ ऐसी चीज़ें प्लान की जिससे आपका केमिस्ट बहुत ज़्यादा बिजनेस देने लग गया, डॉक्टर बिजनेस देने लग गया, बट आपका जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव है वही रेडी नहीं है उन सारी एक्टिविटीज़ को करने के लिए, तो आप चाह के भी क्या है बिजनेस नहीं निकाल सकते, या फिर जहां बिजनेस आ रहा है उसको कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं रख पाएंगे। अगर डॉक्टर या केमिस्ट हमको बिजनेस दे रहा है, उस बिजनेस को मेंटेन करने के लिए, उस बिजनेस को इंश्योर करने के लिए आपको अपना जो रैप है जिसके थ्रू वो बिजनेस आ रहा है उसके लिए भी आपको एक्टिविटीज़ प्लान करने चाहिए। तो मैं इस वीडियो के अंदर आपको तीनों के लेवल पे कुछ Creative Activities बताऊंगा जिसको आप प्लान कर सकते हैं, जिसको आप ध्यान में रखते हुए जो अपनी क्वार्टर प्लानिंग है उसको आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डॉक्टर के लेवल पे कि डॉक्टर के लेवल पे बेसिकली हम कौन-कौन से कैंपेन वगैरह कर सकते हैं या कौन सी चीज़ें आपको करनी चाहिए। फ्रेंड, सबसे जो पॉपुलर कैंपेन है उसको बोलते हैं हम ओपीडी कैंप। ये बहुत सारी कंपनीज करती हैं, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल ओपीडी कैंप होता है। इससे हम किसी भी डॉक्टर के पेन पे अपना ब्रांड लेके आ सकते हैं। बट आज के कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट के अंदर जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वो होता है डाउट। जब भी हम कोई एक्टिविटी करने जाते हैं ना, क्या होता है कि जल्दी से कोई डॉक्टर या केमिस्ट एक्टिविटीज़ के लिए अलाउ नहीं करता। Because of that reason हम क्या करते हैं, डाउटफुल सिचुएशन में पहुंच जाते हैं कि यार पता नहीं रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। मतलब हम कैंपेन रन करने से पहले ही हम खुद ही डाउट करने लग जाते हैं, या हमारा रैप जो होता है वो खुद ही डाउटफुल सिचुएशन में चला जाता है कि यार एग्जैक्टली यहाँ से रिजल्ट कुछ आएगा भी या कंपनी या बकवास कोई चीज़ करने के लिए दे रही है जिसको मुझे करना नहीं है। मतलब आपका जो रैप है या आप खुद ही मान लो सपोज that आपने चार पांच डॉक्टर के ऊपर ट्राई किया और उन्होंने मना कर दिया, अब आपके माइंड के अंदर क्या आ जाता है कि नहीं यार इससे कुछ नहीं होने वाला, ये बेकार की चीज़ है। लेकिन रियल में फ्रेंड ऐसा नहीं होता। अगर आपका कैंपेन कोई भी मार्केट के अंदर रन नहीं हो पा रहा है तो उसके पीछे की चीज़ों को ज़रा समझने की कोशिश करो। हो सकता है आपका रिलेशन ना हो, हो सकता है आपकी कंपनी के साथ डॉक्टर या केमिस्ट फ्रेंडली ना हो, हो सकता है आपका फेस नया हो, हो सकता है आपके मेडिकल रैप का फेस नया हो, हो सकता है प्रीवियस कुछ ऐसी गलत चीज़ें हुई हो, कुछ माइंडसेट बन गया हो डॉक्टर का या केमिस्ट का, या इसके जैसे बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, राइट। तो वो चीज़ आपको फाइंड आउट करना चाहिए। And yes, OPD camp one of the best tool है किसी भी डॉक्टर के पेन पे अपने ब्रांड को ले आने के लिए, राइट। तो ओपीडी कैंप आप प्लान कर सकते हैं और वहाँ पे अपने पेन को, अपने ब्रांड को डॉक्टर के पेन पे ला सकते हैं।
दूसरे नंबर की अगर मैं बात करूं तो वह डिजीज सेंट्रिक कोई भी आप एक्टिविटी या प्लान कर सकते हैं, एक्टिविटी या कैंपेन प्लान कर सकते हैं। डिजीज सेंट्रिक का मतलब होता है, मान लीजिए जैसे मैं कि एपिलेप्सी के ऊपर मेरा कोई प्रोडक्ट आता है तो इस एपिलेप्सी हम डे सेलिब्रेट करेंगे, उससे रिलेटेड आर्टिकल्स हम सबमिट करेंगे, देंगे, मतलब वहाँ पे उससे रिलेटेड गिफ्ट आर्टिकल या इनपुट हम प्लान कर सकते हैं जिससे हम डॉक्टर को एजुकेट कर पाएँ या फिर उस पर्टिकुलर डिजीज़ को कनेक्ट कर पाए उस आर्टिकल के साथ में, ठीक है। तीसरे नंबर पे आता है आरटीएम या सीएमई। ये क्या होता है? आरटीएम का बेसिकली मतलब होता है राउंड टेबल मीटिंग, जहां पे एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर डॉक्टर्स या जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स होते हैं वो डिस्कशन करते हैं। इसी का बड़ा रूप जो होता है उसको बोलते हैं सीएमई, कंटिन्यूअस मेडिकल एजुकेशन। क्या मीनिंग होता है इसमें? बेसिकली हम 20 डॉक्टर्स को या मोर देन 20 डॉक्टर्स को कलेक्ट करते हैं एक कॉन्फ्रेंस हॉल के अंदर और वहाँ पे पर्टिकुलर एक टॉपिक लेते हैं और एक स्पीकर होता है। स्पीकर आप अपनी सिटी से भी ले सकते हैं या डॉक्टर की परमिशन लेके किसी बाहर सिटी से भी कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं सीएमई, राइट। अब सीएमई आरटीएम करने का बेनिफिट क्या होता है? सीएमई आरटीएम पहली बात तो तब करना चाहिए जब आपके पास कुछ इनोवेटिव टाइप का ब्रांड हो, कुछ कॉन्सेप्ट सेलिंग ब्रांड हो। अदरवाइज जनरल ब्रांड के ऊपर ये काम नहीं करता, क्योंकि फार्मा कंपनी बहुत सीएमईज करती हैं, उसकी वजह से कुछ रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाला। बट अगर आपके पास एक अच्छा कॉन्सेप्ट है, जैसे कि पीसीओडी के ऊपर है, इनफर्टिलिटी के ऊपर है, मेल सेक्सुअल डिस्फंक्शन के ऊपर है, गैस्ट्रो का कोई टॉपिक आप लेके आए हुए हैं, या स्पर्म काउंट के ऊपर कोई है, स्ट्रेस एंजाइटी के ऊपर है, डॉक्टर के हेल्थ के ऊपर है, तो ये सारे टॉपिक के ऊपर डॉक्टर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं और इसके ऊपर सीएमईज भी कम होती है, राइट। अब इसमें मैं बिल्कुल स्पेसिफिक चला जाऊँ तो आप बोलोगे सर इस टाइप की सीएमईज बहुत होती है। मैं चार पांच टॉपिक आपको बता दूँ, अगर आप फार्मा के अंदर काम कर रहे हैं तो इसके ऊपर आपने सीएमईज देखी ही नहीं होगी। सबसे पहले मैं बात करता हूँ मेल सेक्सुअल डिस्फंक्शन, इसके ऊपर जल्दी से आपको सीएमई देखने को नहीं मिलेगा। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के ऊपर सीएमई देखने को नहीं मिलेगा। ओलिगोस्पर्मिया के ऊपर आपको सीएमई देखने को नहीं मिलेगा, या लो स्पर्म काउंट के ऊपर सीएमई देखने को नहीं मिलेगा। स्ट्रेस एंजाइटी की सीएमई देखने को मिलेगी, बट स्ट्रेस एंजाइटी जो डॉक्टर्स को हो रहा है, भाई नॉर्मल जो डेथ का एवरेज है इंडिया के अंदर वो है 65 ईयर, लेकिन आपको क्या मालूम है डॉक्टर का एवरेज डेथ क्या है? वो 58 ईयर है। मतलब जितने में जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स है उनके लिए खुद एक वर्किंग कॉल होनी चाहिए कि वो कम टाइम के अंदर एक्सपायर कर जा रहा है, राइट। इसके ऊपर जल्दी से सीएमई नहीं होती है। तो ये मैंने पाँच सात टॉपिक बताया, आप जाके देख लीजिए, आपको इसके ऊपर सीएमई होती जल्दी से नज़र नहीं आएगी। तो आप यहाँ पे बात कर सकते हैं अगर आपके पास इस टाइप के प्रोडक्ट हैं। ऐसे अदर अदर मतलब डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट के अंदर जाएंगे बहुत सारे टॉपिक ऐसे मिल जाएंगे जिसके ऊपर इतना ज़्यादा बात नहीं हो रहा है। अगर इसके ऊपर आप बात करने के लिए एक अच्छा ओरेटर लेके आते हैं, अच्छा स्पीकर लेके आते हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स आते हैं और इस चीज़ को सुन के जाते हैं, राइट। तो राइट फ्रेंड, तो इस टाइप की चीज़ें आप कर सकते हैं। कोई सब्सक्रिप्शन मॉडल आप चाहो तो दे सकते हो, जैसे डॉक्टर्स के यहाँ टीबी वगैरह लगा होता है, कोई जनरल है, जर्नल की भी बात बात करोगे कि कोई डॉक्टर हमसे लेता नहीं, कभी सेक्सोलॉजी का जर्नल का सब्सक्रिप्शन आप दे के देखो या हर महीने सेक्सोलॉजी का जर्नल आप दे के देखो, आपको डॉक्टर लेके इसको यूज करेगा। मैं एग्जांपल इसलिए दे रहा हूँ कि इसके ऊपर ज़्यादातर लोग काम नहीं करते। ऐसा नहीं कि सिर्फ सेक्सोलॉजी ही है, बट और भी ज़्यादा है, गैस्ट्रो के अंदर है, गायनकोलॉजी में है, बहुत सारे जर्नल्स अच्छे अच्छे आते हैं जिसका सब्सक्रिप्शन डॉक्टर के पास में नहीं होता है, राइट। तो आप इन सब चीज़ों के साथ काम कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होते, बट यस इसकी वजह से बहुत अच्छे रिजल्ट आ जाते हैं। लेकिन कई बार हम डाउटफुल रहते हैं या हम खुद ही ऐसी चीज़ों को ढूंढ नहीं पाते। गूगल करेंगे आपको चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। या फिर आप कुछ यूनिक एंटी गिफ्ट वगैरह भी आप चाहो तो कैंपेन के लिए प्लान कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस टाइप की एक्टिविटीज बेसिकली फ्रेंड आप क्या कर सकते हैं, डॉक्टर के साथ में प्लान कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे नंबर पे केमिस्ट के लिए कौन-कौन सी आप एक्टिविटीज़ प्लान कर सकते हैं। आज के टाइम पे हम केमिस्ट को भी क्या है नज़र नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं और केमिस्ट आज के टाइम पे इंडिपेंडेंट होते जा रहे हैं। क्यों ऐसा इसलिए होता है कि बेसिकली जो डॉक्टर्स हैं वो सब के सब अपना अपना केमिस्ट काउंटर ओपन करते जा रहे हैं। तो केमिस्ट के पास प्रिस्क्रिप्शन आता नहीं है, तो केमिस्ट क्या करता है, खुद ही प्रैक्टिस करना शुरू कर देता है, प्राइमरी मेडिसिन देना शुरू कर देता है, प्राइमरी ट्रीटमेंट कर देता है, ट्रीटमेंट कर देना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से आप केमिस्ट को आज के टाइम पे इग्नोर नहीं कर सकते। दूसरा एक रीजन है, जेनरिक मार्केट का सेल बहुत तेजी के साथ बढ़ता जा रहा है, अवेयरनेस इंक्रीज होती जा रही है, तो इसकी वजह से भी केमिस्ट के हाथों में बहुत सारा सेल होता है। तो केमिस्ट पे कौन कौन सी एक्टिविटी कर सकते हैं? पहली एक्टिविटी जो बहुत अच्छे से रन होती है मार्केट के अंदर, उसको बोलते हैं पीओबी बेस्ड एक्टिविटी, जिसके अंदर five thousand, eight thousand, ten thousand के ऊपर आप अपना एक चार पांच ब्रांड का बास्केट बनाते हैं और उसके ऊपर डिनर सेट हो गया या इस टाइप की कुछ भी अट्रैक्टिव चीज़ें आप दे सकते हैं। एंड इस कैंपेन को आप बड़े लेवल पे भी लेके जा सकते हैं कि तीन महीने में आप इतना कर दोगे तो ये चीज़ मिल जाएगा, सिक्स मंथ में, नाइन मंथ में या वन ईयर में। वन ईयर में कर देंगे तो आपको एक एसी मिल जाएगा, राइट। इस टाइप की डिफरेंट डिफरेंट पीओबी कैंपेन्स आप चाहो तो रन करके जा सकते हो। दूसरे नंबर पे आप कर सकते हो जो अब केमिस्ट किसी भी पेशेंट को मेडिसिन देता है तो वो एनवलप में करके देता है, एनवलप प्रिंटिंग करके आप दे सकते हैं और उस प्रिंटिंग वाले एनवलप को जो है आप किसी स्कीम के साथ दे सकते हैं। भाई दस डब्बा रेबिप्राजोल के लेंगे तो आपको ये सौ एनवलप या दो सौ एनवलप या पाँच सौ एनवलप मिलेगा। इस टाइप की चीज़ें आप कर सकते हैं। केमिस्ट का जो बैनर है, जो बोर्ड है, उसको आप लगा सकते हैं। देखिए मोस्ट ऑफ द केमिस्ट के पास लाइट वाला बोर्ड होता है या सिर्फ पेंट वाला बोर्ड होता है, एक्राइलिक बोर्ड बहुत कम आपको देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे आप एक्राइलिक बोर्ड लगा सकते हैं। एक्राइलिक बोर्ड में क्या होता है, बहुत ही अच्छी शाइनिंग होती है और केमिस्ट की जो डेको, जो केमिस्ट की शॉप बहुत अच्छे से बनी हुई है, बट वो बोर्ड कई बार उतना अच्छा नहीं लगाता है, तो आप एक्राइलिक बोर्ड के साथ जा सकते हैं। प्रिंटिंग वाला जो बाहर से थ्री डी वाला बोर्ड आता है उसके ऊपर जा सकते हैं। ये सारी चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं। अब इन चीज़ों का जो कॉस्ट आता है वो fifteen to twenty five thousand या थर्टी थाउजेंड रुपीज़ जैसे आप क्वालिटी बनाएंगे उसके ऊपर जाता है। इतने पी ओ बी के ऊपर इंश्योर, इंश्योर कर दीजिए भाई इतना आप बिजनेस देंगे तो आपको ये चीज़ें हम करके दे देंगे। सब्सक्रिप्शन वाला मॉडल आप केमिस्ट को भी दे सकते हैं, जैसे कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ का आप सब्सक्रिप्शन दे सकते हैं, मतलब इंटरटेनमेंट वाली चीज़ें हो सकती हैं। उसको वैकेशनल वैकेशंस भी आप ऑफर कर सकते हैं, भाई वन ईयर के अंदर इतना बिजनेस दे देंगे तो आपको यहाँ भेज दिया जाएगा, वहाँ भेज दिया जाएगा, इस टाइप की चीज़ें भी आप दे सकते हैं। केमिस्ट के लिए आप मिनी सी एम ई भी आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। केमिस्ट सी एम ई में इंटरेस्टेड होता है, क्यों इंटरेस्टेड होता है? देखो डॉक्टर के पास ना बहुत सारा नॉलेज और बहुत सारी सी एम ई होती है, बट केमिस्ट के लिए सी कम होती है और उसमें भी नॉलेजफुल सी और भी कम होती है। तो केमिस्ट क्या होता है ना, नॉलेज लेने के लिए आतुर रहता है। केमिस्ट को नॉलेज की रिक्वायरमेंट है। आप किसी अच्छे डॉक्टर को, किसी अच्छे ओरेटर को लेके आइए, सारे केमिस्ट को वहाँ पे बुलाइए, उनको एजुकेशन दीजिए डिजीज़ के बारे में, पेशेंट के बारे में, पेशेंट हैंडलिंग के बारे में, तो वहाँ पे वो चीज़ सुनेगा केमिस्ट और उससे आपको भी बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है, राइट। तो ये केमिस्ट लेवल पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ है जो आप कर सकते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं जो है हमारा मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव। भाई वो मोटिवेट रहेगा, उसको बेनिफिट होता रहेगा, तभी जाके वो क्या कर पाएगा, आपके लिए कंटिन्यू वर्क कर पाएगा, प्लस आपके सेल को प्लस कर पाएगा। इसलिए उसके लिए इंसेंटिव होना जरूरी है। इंसेंटिव सर्कुलर भी आप डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में कर सकते हैं। मंथली इंसेंटिव हो गया, क्वार्टरली इंसेंटिव हो गया, प्रोडक्ट वाइज इंसेंटिव हो गया। आप इन सब चीज़ों के बारे में, इंसेंटिव और सिस्टम के बारे में बहुत ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मेरा एक Pharma Startup tool kit है, उसको आप लेके देख सकते हैं, वहाँ से आपको बहुत सारा नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। आप इनपुट प्लानिंग के बारे में और ज़्यादा इन डेप्थ जाना चाहते हैं, मेरा प्लानिंग एंड रिव्यू का वर्कशॉप है, उसकी रिकॉर्डिंग आप लेके दे सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से जाके आप चाहें तो परचेज करके इसको और ज़्यादा इन डेप्थ में जा, जान सकते हैं, क्योंकि मैंने दो दिन का वर्कशॉप किया हुआ था। यहाँ तो छोटा सा टाइम है, इसके अंदर थोड़ी चीज़ें ही मैं आपको वीडियो में बता सकता हूँ, ठीक है। तो जो हमारा मेडिकल रैप है उसको मोटिवेट करने के लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है। उसके साथ गेम प्लान कर सकते हैं, उसके साथ आप डिनर के लिए जा सकते हैं, उसके लिए आप जो है अच्छे अट्रैक्टिव इंसेंटिव प्लान कर सकते हैं, अच्छे अच्छे इनपुट्स प्लान कर सकते हैं भाई कि ये पीओबी कैंपेन डाल दिया, मान लो आप दस पीओबी करोगे तो आपको ये डिनर सेट मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा। इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, ठीक है। एंड यस, उसको भी मूवी मूवी ट्रिप, मतलब मूवी का टिकट ऑफर कर सकते हैं, ट्रिप ऑफर कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें बिजनेस प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर फ्रेंड डिपेंड करता है। और बिजनेस प्रॉफिटेबिलिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की नहीं होती, बिजनेस प्रॉफिटेबिलिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी ओनर की भी होती है। आप सिर्फ वही जनरल ब्रांड ही लेके आ रहे हैं तो बेचारा कहाँ से क्या बिजनेस लेके आएगा। एक अच्छा ब्रांड प्लानिंग करना, यूएसबी बेस्ड ब्रांड ब्रांड लेके आना, ये कंपनी के ओनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और कंटिन्यूस इनोवेशन करते रहना भी कंपनी के ओनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट। चलो, इस इस वीडियो के अंदर मैंने आपको तीनों लेवल में बताने की कोशिश किया हूँ कि कैसे कैसे आपको कैंपेन आइडिया प्लान करना चाहिए। हाँ, इसके बारे में और ज़्यादा इन डेप्थ आप जानकारी चाहते हैं, मेरे साथ आप जूम कॉल बुक कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप बुक कर सकते हैं। या आप मेरे जो Pharma Startup tool kit है उस टूल किट है उसको ले सकते हैं। वर्कशॉप मैंने किए हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट, उसको आप लेके देख सकते हैं, वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगा। एंड यस, ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप और सारा देखना चाहते हैं, मतलब बहुत सारा देखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो कंटिन्यूसली आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ, राइट। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।